दोस्तों, इंस्टाग्राम पर जो अकाउंट डीएक्टिवेट करने का प्रोसेस है वो दो हज़ार बाईस के बाद दो हज़ार तेईस में बिल्कुल चेंज हो गया है। अगर आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डीएक्टिवेट करने के लिए यूट्यूब पर वीडियो देख रहे हैं तो वहाँ पर आपको ओल्ड वीडियो मिलेगी जिनमें प्रोसेस काफ़ी पुराना है और उस प्रोसेस से आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डीएक्टिवेट करने जाते हैं तो वहाँ पर किसी को एरर आ रहा है या फिर किसी को और प्रॉब्लम देखने को मिल रही है या फिर इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट करने का जो ऑप्शन है वो वहाँ पर मिल ही नहीं रहा होगा। तो आज की वीडियो में इन सभी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेकर आया हूँ, यानी कि दो हज़ार तेईस में जो इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट करने का नया तरीका है वो मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करते हुए डायरेक्ट चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि इंस्टाग्राम अकाउंट को डीएक्टिवेट कैसे करते हैं। तो यहाँ पर आप मोबाइल की स्क्रीन सामने देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो आज की वीडियो में मैं आपको दो तरीके बताऊंगा इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट करने के। सबसे पहला तरीका आपको बता रहा हूं, उसके बाद दूसरा तरीका आपको बताऊंगा। जिसको इस तरीके से प्रॉब्लम आ रही है वो दूसरा तरीका यूज कर सकता है। इसलिए सबसे पहला तरीका है आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को ओपन कर लेना है और आपको अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक कर देना है जो कॉर्नर नीचे नीचे होता है। प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको ऊपर राइट अप कॉर्नर में थ्री लाइन्स दिखेगी, थ्री लाइन्स पर क्लिक कर देना है। थ्री लाइन्स पर क्लिक करने के बाद अब जाना है आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन में। ऊपर ही ऊपर जो फर्स्ट नंबर पर सेटिंग्स वाला ऑप्शन है और सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे नीचे आ जाना है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं जिनमें आपको नीचे हेल्प का ऑप्शन दिखेगा, हेल्प पर आपको क्लिक कर देना है। हेल्प पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, इनमें आपको थर्ड नंबर का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, हेल्प सेंटर का। हेल्प सेंटर पर आपने क्लिक कर दिया, आप पहुँच जाएंगे इस वाले पेज पर। यहाँ पर आपको कहीं पर भी क्लिक नहीं करना है, ऊपर राइट ऑफ कॉर्नर में थ्री लाइन्स दिखेगी, थ्री लाइन्स पर क्लिक कर देना है। थ्री लाइन्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सेकंड नंबर का ऑप्शन चूज कर लेना है, मैनेज your account का। मैनेज your account पर क्लिक किया करने के बाद आपको यहाँ पर पांचवें नंबर पर ऑप्शन दिख जाएगा डिलीट your account का। तो आप डिलीट करना चाहते हैं अपने अकाउंट को तो भी यहीं से जाएंगे, मतलब आगे आपको प्रोसेस यहीं से स्टार्ट करना पड़ेगा, डिलीट करना चाहें या फिर डीएक्टिवेट करना चाहें। और फिलहाल मैं अकाउंट डीएक्टिवेट करने का प्रोसेस बता रहा हूँ, तो आपको सेम यही करना है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अब आपको ऊपर ही ऊपर फर्स्ट नंबर का ऑप्शन दिखेगा temporarily deactivate your Instagram account, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे चलना है। यहाँ पर लिखा हुआ है to temporarily deactivate your account from account center. तो यहाँ पर इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट करने का ऑप्शन पहले ऊपर आता था, ये अकाउंट सेंटर का ऑप्शन आ गया है। इसमें थोड़ा सा आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको log in to Instagram dot com from a mobile browser जहाँ पर लिखा हुआ है, जो ब्लू कलर में शो हो जाएगा इंस्टाग्राम डॉट कॉम, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इंस्टाग्राम डॉट कॉम पर क्लिक करने के बाद आप रिडायरेक्ट हो गए हैं क्रोम ब्राउजर में, यानी जो भी आप ब्राउजर यूज करते हैं वेब ब्राउजर में आपका इंस्टाग्राम अकाउंट ओपन हो गया है। अगर आपको यहाँ पर, मेरा तो इंस्टाग्राम अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन है क्रोम ब्राउजर में, इसलिए ओपन हो गया है। अगर आपका इंस्टाग्राम अकाउंट लॉगिन नहीं है तो आपको यहाँ पर लॉगिन पेज आएगा। अगर लॉगिन पेज आता है लॉग इंस्टाग्राम डॉट कॉम पर क्लिक करने के बाद, तो आपको इंस्टाग्राम का जो लॉगिन पेज आएगा उसमें आपको इंस्टाग्राम अकाउंट का यूजर आईडी पासवर्ड डालने के बाद अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉगिन कर लेना है। उसके बाद इंस्टाग्राम में अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करना है फिर से।
और प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद अब जाना है आपको एडिट प्रोफाइल वाले ऑप्शन में, जो ऊपर आपको शो हो जाएगा, एडिट प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पर क्या आता है। काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जिनको एरर आता है यहाँ पर, तो देख सकते हैं यहाँ पर एरर आ गया है, something went wrong, there was a problem while loading your inbox. तो फिर से एक बार एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करके देख लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल पेज ही हट गया है, समथिंग वेंट रॉन्ग आ गया है। तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रही है जो ओल्ड टाइप की वीडियो में आपको मिलेगी, जो मैंने भी अपने चैनल पर वीडियो डाली थी कि इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट करें, वो पहले का तरीका था। उसमें जब आप वीडियो पर क्लिक करते हैं एडिट प्रोफाइल में तो आपका प्रोसेस आगे स्टार्ट हो जाता है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर समथिंग वेंट रॉन्ग आ रहा है। रिलोड पेज पर क्लिक कर देते हैं फिर से, तो यहाँ पर देखते हैं क्या आता है, कि एरर आता है या फिर फिर से वही स्टार्ट होता है। कुछ भी नहीं आ रहा है, सिर्फ वाइट स्क्रीन हो गई है, इंस्टाग्राम का आइकन आ रहा है। तो अब क्या करना है आपको, इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट यहाँ से नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपको वापस इसको बंद कर देना है बिल्कुल, और आपको अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर ओपन किया और क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है Instagram dot com, Instagram dot com search कर लेना है। और यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम डॉट कॉम ओपन करने के बाद इंस्टाग्राम का यहाँ पर लॉगिन पेज आ जाएगा। और अगर लॉगिन पेज नहीं आता है तो आपको इंस्टाग्राम अकाउंट ऑलरेडी लॉगिन होगा, वहाँ पर इंस्टाग्राम मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ, आपको भी लॉगिन कर लेना है। तो इंस्टाग्राम अकाउंट लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक कर देना है नीचे नीचे कॉर्नर में। और प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद अब आपकी यह प्रोफाइल यहाँ पर खुल गई है। अब आपको एडिट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जो हमने एप्लीकेशन में क्लिक किया था इंस्टाग्राम ऐप में, वहाँ पर तो क्लिक वो नहीं था। यहाँ पर एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद ये आसानी से यह वाला पेज खुल गया है। अब आपको नीचे नीचे आ जाना है बिल्कुल। यहाँ पर आपको टेम्परेली डीएक्टिवेट my account वाला ऑप्शन दिखेगा ब्लू कलर में, जो नीचे नीचे हो रहा है। टेम्परेली डीएक्टिवेट my account वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आप नए पेज पर आ गए हैं। यहाँ पर ऊपर ही ऊपर शो हो रहा है आपका यूजर नेम और आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, इसलिए आपको इंस्टाग्राम पूछ रहा है कि आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डीएक्टिवेट क्यों करना चाहते हैं। तो यहाँ पर why are you deactivating your account, इसके नीचे आपको एक रीजन सेलेक्ट कर लेना है। मैं एक रीजन दे देता हूँ यहाँ पर, this is temporary, I will be back. आपको कोई भी रीजन अपने हिसाब से दे देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और दिखेगा, automatically reactivate my account in, यानी जब भी अगर आप चाहें कि मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट कुछ दिनों बाद ऑटोमेटिक रिएक्टिवेट हो जाना चाहिए तो आपको इनमें से एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। यह है सात दिन, छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक। एक दिन तक डीएक्टिवेट रखना चाहते हैं, दो दिन तक, पाँच दिन तक, सात दिन तक, जितने दिन आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे उतने दिन बाद आपका इंस्टाग्राम अकाउंट ऑटोमेटिक रिएक्टिवेट हो जाएगा। और अगर आप इसको सेलेक्ट करेंगे don't auto reactivate, तो इसको सेलेक्ट करने के बाद आपका इंस्टाग्राम अकाउंट जब तक एक्टिवेट नहीं होगा जब तक आप नहीं चाहेंगे। तो इसलिए मैं ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। और उसके बाद आपको अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पर डाल देना है। मैं अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड यहाँ पर डाल देता हूँ। इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड डालने के बाद आपको नीचे क्लिक कर देना है टेम्परेली डीएक्टिवेट अकाउंट पर, जो ब्लू कलर में शो हो रहा है। इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर फिर से यस पर क्लिक कर देना है। और यस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से इंस्टाग्राम अकाउंट से लॉग आउट हो जाएंगे।
देख सकते हैं यहाँ पर इंस्टाग्राम अकाउंट मेरा लॉग आउट हो गया है, यानी कि आपका इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट हो गया है। और अब आप इसको मतलब फिर से एक्टिवेट करना चाहते हैं एक महीने बाद, दस दिन बाद, पाँच दिन बाद, दो महीने बाद, जब भी आपका माइंड चेंज हो तो आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट के ऊपर इंस्टाग्राम यूजर आईडीज़ और पासवर्ड से अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉगिन कर लेना। और ज़्यादा प्रॉब्लम आती है तो ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉगिन कर लेना, आपका इंस्टाग्राम अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। तो ये था इंस्टाग्राम अकाउंट डीएक्टिवेट करने का प्रोसेस जो दो हज़ार तेईस में चेंज हो गया है। और उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।